हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए Supreme God Emperor के लेटेस्ट एपिसोड को लेकर आ गया हूं। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को यह एपिसोड पसंद आएगा, तो प्लीज़ आप लोग Video को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आप लोगों का बिना कोई टाइम जाए के चलते हैं इस एपिसोड की तरफ। इस एपिसोड की शुरुआत भी बिल्कुल उसी सीन से होती है जहां पर हम लोगों का लास्ट एपिसोड खत्म हुआ था। मुयान अभी बहुत ही तेजी के साथ में भाग रहा होता है क्योंकि मुयान के पीछे अभी भी ये वुल्फ पड़े हुए होते हैं। इस चीज को देखकर मुयान अपने मन में सोचता है, ये वुल्फ लोग हम लोगों का पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहे हैं और ये लोग हम लोगों को किसी भी हालत में मारना चाहते हैं। लेकिन मैं जहां तक इन वुल्फों के बारे में जानता हूं उसको 88% जुआनकोन माउंटेन के द्वारा बनाया जाता है, लेकिन ये वुल्फ लोग तो हम लोगों का पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहा है। इस बात को सुनकर ये मॉन्स्टर मुयान को बोलता है, जुआनकोन माउंटेन के लोगों ने यहाँ पर एक फॉर्मेशन को बना कर रखा है जिसकी वजह से इस जगह पर जो कुछ भी हो रहा है वो लोग इनविजिबल होकर इस सभी चीजों को देख रहे हैं और यहाँ पर जितनी चीजें भी हो रही हैं वो सब वही लोग कर रहे हैं। और वो ये बोलकर बहुत ही तेजी के साथ में यहाँ से भागने लगता है और वो मुयान को अपने पीछे आने के लिए बोलता है। इस पर मुयान भी अपने पूरे स्पीड के साथ में इस मॉन्स्टर के पीछे जाने लगता है और वो अपने मन में सोचता है, यहाँ पर केवल जुआनकोन माउंटेन की चीजें ही मेरी पावर को सप्रेस नहीं कर रही है बल्कि कोई और चीज भी है जो कि मेरी पावर को यूज करने में मुझे रोक रही है। और ये बोलकर इस मॉन्स्टर के पीछे में जाने लगता है। लेकिन तभी हम लोगों को इस मॉन्स्टर को दिखाया जाता है जो कि मुयान के पास बहुत ही तेजी के साथ चला जाता है, उसके हाथ को पकड़कर उसे घसीटते हुए अपने पीछे लाने लगता है क्योंकि मुयान के पास बहुत सारे भेड़िए आ गए होते हैं। लेकिन तभी हम लोगों को मुयान को दिखाया जाता है जो कि इस मॉन्स्टर को बोलता है, तुम आगे कहाँ जा रहे हो, आगे तो एक चट्टान है, अगर हम लोग इस चट्टान में टकरा जाएंगे तो हम लोगों की मौत यहीं पर हो जाएगी। इस पर यह मॉन्स्टर मुयान को बोलता है, तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं जब तक तुम्हारे साथ हूँ तब तक तुम नहीं मरोगे, बस तुम मेरा पीछा करना। लेकिन तभी हम लोगों को मुयान को दिखाया जाता है जिसके फेस के रिएक्शन को देखकर हम लोग समझ ही सकते हैं कि वह कितना ज्यादा डरा हुआ है। लेकिन तभी हम लोगों को इस मॉन्स्टर को दिखाया जाता है जो कि इस चट्टान में एक फॉर्मेशन को एक्टिवेट कर देता है जिसकी वजह से वो लोग सेफली इस चट्टान के अंदर में चले जाते हैं और बाहर में जितने भी वुल्फ होते हैं वो सभी लोग इस चट्टान में टकरा कर मारे जाते हैं और जो बच गए होते हैं वो लोग इस चीज को देखकर बहुत ही ज्यादा शॉक हो रहे होते हैं। इसके बाद हम लोगों को मुयान और इस मॉन्स्टर को दिखाया जाता है जो कि सेफली इस केव में आ गए होते हैं। लेकिन यह सीन यहीं पर कट होता है। हम लोगों को एक आदमी को दिखाया जाता है जो कि यहाँ पर अपने किसी टेक्निक को परफॉर्म कर रहा होता है जिसकी वजह से उसके आसपास में बहुत सारे क्रिस्टल अपेयर हो जाते हैं और वो सभी उसके आसपास में फैल जाते हैं। इसके बाद ये आदमी यहाँ पर एक हेवनली मिरर को भी अपेयर कर लेता है। इसके बाद ये आदमी इस हेवनली मिरर को बोलता है, होली गॉड, दस साल से अधिक हो गए हैं तियानजिन को गायब हुए, क्या वो अभी तक जिंदा है और क्या उसे ढूंढने का कोई रास्ता है? लेकिन तभी हम लोगों को इस होली मिरर को दिखाया जाता है जो कि इस आदमी को बोलता है, मैंने तुम्हें बोला था तुम तियानजुआन माउंटेन में रहने के लिए बोला था, इसलिए तुम्हें इस बात पर फोकस करना चाहिए कि किसी दूसरे को तुम्हारे बारे में पता न चल जाए और तुम अपने आप को कैसे इस जगह पर छुपा कर रख सको। इस पर यह आदमी इस मिरर के सामने झुकते हुए बोलता है, मैं अपनी गलती को जानता हूँ, इसलिए कुटियान पैलेस थ्री थाउजेंड स्मॉल वर्ल्ड में तीसरे स्थान पर आता है। और मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि जुआनकोन माउंटेन बहुत ही जल्द अपने एक पावर को खोने वाला है। जिस पर यह हेवनली मिरर बोलता है, तुम्हें सिर्फ मेरी बातों को मानना है ना कि किसी दूसरे की बातों को। और अब समय आ गया है कि हम लोगों को मुयान से संपर्क करना होगा क्योंकि मुझे पता है कि मुयान की पावर इतनी ज्यादा नहीं है कि वो तुम्हें हरा पाएगा। इस बात को सुनने के बाद यह आदमी बोलता है, आप जो भी बोलेंगे मैं चुपचाप उन बातों को मान लूंगा, मैं आपका विरोध कभी भी नहीं करूंगा, लेकिन मुझे डर है कि मुयान अगर मेरे से ज्यादा पावरफुल निकल गया तो मैं उस लड़के को हरा नहीं पाऊंगा। जिस पर ये मिनर बोलता है, तुम तो कल्टीवेशन के मामले में सुयांग रेलम तक पहुंच गए हो, जो कि कोई मामूली बात नहीं है, लेकिन तुम अभी भी उस लड़के का मुकाबला नहीं कर पाओगे, इसलिए इस फाइट को मुयान जीत जाएगा। लेकिन मैं तुम्हें आदेश देता हूँ कि मुयान अगर कभी खतरे में रहता है तो तुम उसकी जान को बचा सकते हो। इस बात को सुनने के बाद यह आदमी इस चीज से यहाँ पर एग्री करता है और वो इस हेवनली मिरर को दोबारा से अपने पास रख लेता है और अपने आसपास में जितने भी क्रिस्टल को फैलाया था उन सभी क्रिस्टल को भी यहाँ पर अपने पास में रख लेता है और वो यहाँ से जाने लगता है। लेकिन तभी एक आदमी इसे रोक देता है और ये आदमी इस आदमी को बोलता है, इस बार क्लैन के लीडर ने सभी लड़कों को स्वयं से पार्टिसिपेट करने का मौका दिया है। इस पर ये व्हाइट हेयर वाला आदमी बोलता है, मेरे पास तियानजियान माउंटेन के बहुत सारे डिसाइपल हैं जो कि फिलहाल के लिए अभी यहाँ पर नहीं है, लेकिन वो लोग मेरे एक बुलावर पे यहाँ पर कभी भी आ सकते हैं, लेकिन ये सब भी इम्पोर्टेंट नहीं है। फिलहाल के लिए हम लोगों को अपने कल्टीवेशन के ऊपर फोकस करना होगा, हम लोगों को अपनी कल्टीवेशन को बढ़ाना होगा। जिस पर ये आदमी बोलता है, एल्डर क्यों, मुझे भी इस चीज के बारे में पता है। और वो लोग यह बोल के यहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद हम लोगों को इस मॉन्स्टर और मोयान को दिखाया जाता है जो कि इस केव में घूम रहे होते हैं और ये मॉन्स्टर यहाँ पर मोयान को इस केव के बारे में बताने लगता है कि यह केव बाहर से दिखने में एक माउंटेन के जैसा दिखता है, लेकिन अंदर से बिल्कुल एक सुरंग की तरह है, जिसकी वजह से हैंगिंग माउंटेन के जितने भी एल्डर हैं इन सभी लोगों को भी इस चीज के बारे में पता नहीं है और मैंने उसे बहुत ही मेहनत के साथ में यहाँ पर छुपा कर रखा है। इस बात को सुनने के बाद मुयान अपने आसपास की जगहों को देखता है और वो इस चीज को देखकर बहुत ही ज्यादा शौक होता है कि यहाँ पर इतना बड़ा केव छुपा हुआ है, लेकिन इस चीज के बारे में किसी को भी पता नहीं है। मुयान ये सब सोच ही रहा होता है, लेकिन तभी हम लोगों को बाकी मॉन्स्टर को दिखाया जाता है जो कि यहाँ पर इकट्ठा हुए होते हैं। लेकिन तभी हम लोगों को इस ओल्ड मॉन्स्टर को दिखाया जाता है जो कि यहाँ पर इस मॉन्स्टर को बोलता है, तुम किसी बाहरी व्यक्ति को अपने साथ में इस केव के अंदर में कैसे ला सकते हो, इसकी वजह से हम लोगों की जान को खतरा हो सकता है, क्योंकि अगर ये लड़का जुआनकोर माउंटेन का डिसाइपल हुआ तो इसकी वजह से जुआनकोर माउंटेन को पता चल जाएगा कि हम लोग अभी तक जिंदा बचे हुए हैं और वो लोग इस चीज का फायदा उठाकर हम लोगों के ऊपर हमला कर देंगे और हम लोगों को जान से मार डालेंगे। और ये ओल्ड मॉन्स्टर यह बोलने के बाद मुयान के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन मुयान इस अटैक को रोक लेता है। लेकिन तभी हम लोगों को इस मॉन्स्टर को दिखाया जाता है जो कि इस ओल्ड मॉन्स्टर को रोकते हुए बोलता है, दादाजी आप प्लीज रुक जाइए, क्योंकि ये लड़का कोई मामूली लड़का नहीं है, इसने तो मुझे एक बार ठीक भी कर दिया था और इस लड़के को पता है कि हम लोगों की बॉडी से उस पॉइजन को कैसे बाहर निकाला जा सकता है। इस बात को सुनने के बाद ये ओल्ड मॉन्स्टर भी यहाँ पर शांत हो जाता है। इसके बाद मुयान अपना परिचय इन लोगों को देने लगता है और वो बोलता है, मैं तियानजुआन माउंटेन का एक टाइम पर डिसाइपल था, क्योंकि मुझे जुआनकोर माउंटेन के चैन रैन नाम के एक व्यक्ति ने जान से मार डाला था, लेकिन मेरी किस्मत बहुत ही ज्यादा अच्छी थी जिसकी वजह से उन लोगों को लगा कि मैं मर गया हूँ, लेकिन मैं जिंदा बच गया था। लेकिन मैं इस हालत में नहीं था कि मैं अपने आप को रिकवर कर पाऊँ। लेकिन तभी मेरी मुलाकात तियानवाओ पवेलियन की यंग मास्टर बाओ से हुई, जिसने मेरा ख्याल बहुत ही अच्छे तरीके से रखा और उसने मेरी जितनी भी इंजरियां थी उन सभी को भी हील कर दिया। इस बात को सुनने के बाद ये मॉन्स्टर इस ओल्ड मॉन्स्टर के बातें में बताने लगता है कि यह मेरे दादाजी हैं और यह भी जुआनकोर माउंटेन के एक टाइम पर एल्डर हुआ करते थे और तुम मेरे दादाजी को मिस्टर जी बोलकर बुला सकते हो। इसके बाद मिस्टर जी मुयान को बोलने लगता है, मैं इस चीज के लिए क्षमा चाहता हूँ कि मैंने तुम्हें मारने की कोशिश की है, लेकिन मेरे ऊपर एक बहुत ही बड़ी जिम्मेदारी है जो कि तुम यहाँ पर देख ही सकते हो कि मेरे ऊपर कितने सारे लोगों की जिम्मेदारी है। अगर मैंने तुम्हारे ऊपर हमला नहीं किया होता तो इसकी वजह से हम लोग मारे जाते हैं और मुझे लगा था कि तुम मेरे दुश्मन हो, इसलिए मैंने तुम्हारे ऊपर हमला किया था। और मुयान तुम हम लोगों की हालत को देखकर समझ ही सकते हो कि ना तो हम लोग इंसान है और ना ही मॉन्स्टर। इस बात को सुनने के बाद मुयान बोलता है, मैं आपकी बातों को अच्छी तरह से समझ गया हूँ, लेकिन मिस्टर जू मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आप लोगों की बॉडी में जो पॉइजन है वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है और मेरी कल्टीवेशन अभी इतनी ज्यादा नहीं है कि मैं आप लोगों को पूरी तरह से ठीक कर पाऊंगा, लेकिन मैं आप लोगों से वादा करता हूँ जब मैं फ्यूचर में बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो जाऊंगा तब मैं आप लोगों की मदद करने के लिए जरूर आऊंगा और आप लोगों को ठीक करने का जरूर ही कोई ना कोई रास्ता ढूंढ लूंगा। इस पर मिस्टर झू मुयान को बोलता है, अगर तुमने ऐसा कर दिया तो पूरी झू फैमिली तुम्हारे आगे अपने सर को झुकाएगी और हमेशा तुम्हारी मदद के लिए तैयार रहेगी। इस बात को सुनने के बाद मुयान भी थोड़ा सा खुश हो जाता है और वो बोलता है, फिलहाल के लिए मैं आपके लिए इतना ही कर सकता हूँ। और वो ये बोलकर अपने एक टेक्निक को यहाँ पर परफॉर्म करने लगता है। इस चीज को देखकर ये ओल्ड मास्टर बहुत ही ज्यादा शौक हो जाता है। लेकिन इसी के साथ हम लोगों का ये एपिसोड हो जाता है खत्म। और अगर आप लोगों को Video पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और Video को लाइक। Thank you for watching.